नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का target adda study के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम साइंस के टॉप पच्चीस क्वेश्चंस करने वाले हैं, जिसमें सभी क्वेश्चन दोस्तों प्रीवियस ईयर होंगे, जो कि आपके आने वाले exam R R C group D और N T P C C B two के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए आज के सेशन के पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, हीरा का निरपेक्ष अपवर्तनांक कितना होता है? Two point three two, two point four two, two point two three, two point two four. देखिए दोस्तों, हीरे का निरपेक्ष अपवर्तनांक जो होता है इसके निकालने के लिए कोई सूत्र नहीं होता। आप लोगों को ध्यान में रखना, एकदम रट के रखना है कि हीरे के निरपेक्ष अपवर्तनांक का मान होता है टू पॉइंट फोर टू। कितना होता है? Two point four two. देखिए दोस्तों सभी ऑप्शन मैचिंग करते हैं, इसीलिए आपको ध्यान में रखना है टू पॉइंट फोर टू यानी कि दो दशमलव चार दो हीरे का निरपेक्ष अपवर्तनांक होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा हमारा बी ऑप्शन। आइए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पादप कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? सेलुलोज और पैक्टिन की बनी होती है कि केवल पैक्टिन की, काइटिन की या मुरेन की? देखिए दोस्तों जो हमारी कोशिका भित्ति होती है, कौन सी पादप कोशिका भित्ति, ये सेलुलोज और पैक्टिन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? सेलुलोज और पैक्टिन की, यानी कि ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है कि निम्नलिखित में से कौन सा बारिश के कारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? यानी कि दोस्तों कौन सा ऐसा कारण है जिससे बारिश जो है बारिश होने में महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। देखिए दोस्तों यदि चाहे समुद्र ले लीजिए, चाहे छोटा से छोटा तालाब, नदी, कोई भी ले लीजिए, उसमें जो पानी रहता है दोस्तों, पहले वो वाष्पीकरण होता है और उसके बाद संघनन की क्रिया होती है, तब जाके बारिश होती है। यानी कि यहाँ जो है संघनन और वाष्पीकरण दोनों की महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टार्टेरिक एसिड किसका एक घटक है? टार्टेरिक एसिड जो होता है दोस्तों, यानी कि जिसे हम लोग टार्टेरिक अम्ल कहते हैं, ये किसका घटक होता है? तो ये बेकिंग पाउडर का घटक होता है। किसका घटक होता है? बेकिंग सोडा नहीं, बेकिंग पाउडर का होता है, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका सामान्यतः विद्युत तापमान उपकरणों में प्रयोग किया जाता है? Nichrome, copper, iron, aluminium. देखिए दोस्तों नाइक्रोम जो होता है इसका सामान्यतः जो है यूज कहाँ किया जाता है? विद्युत तापमान में, यानी कि ए ऑप्शन हमारा इसमें बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए एक तापमान पर ध्वनि की गति किसमें अधिकतम होती है? स्टील, एल्यूमिनियम, निकिल या आयरन। देखिए दोस्तों, ध्वनि की गति जो होती है किस तापमान पर सबसे अधिक होती है? तो यहाँ पे एल्यूमिनियम दिया गया है और स्टील दिया गया है और निकिल दिया गया है और आयरन दिया गया है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा राइट राइट आंसर यहाँ जो होगा वो एल्यूमिनियम होगा, स्टील नहीं होगा, क्योंकि एल्यूमिनियम जो होती है, एल्यूमिनियम में तिरसठ सौ मीटर प्रति सेकंड ध्वनि की गति होती है और स्टील में जो है एल्यूमिनियम से थोड़ा कम होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेरिबेलम का संबंध है। देखिए दोस्तों, हमारी ये सेरिबेलम जो है मस्तिष्क का भाग है। सेरिब्रम और सेरिबेलम। सेरिब्रम जो होता है दोस्तों वो हमें याद दिलाने और विचार करने, भूख की इच्छा, इन सभी के लिए हमारा सेरिबेलम होता है, लेकिन सेरिब्रम होता है। लेकिन जो सेरिबेलम होता है दोस्तों, ये हमारा जो है इसका संबंध हमारी मांसपेशियों की गति का समन्वय कराता है। यानी कि यहाँ पे राइट आंसर जो होगा वो डी ऑप्शन हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसमें नामक एक फ्लैटवार्म में बहुत सामान्य सामान्य आंखें होती है जो वास्तव में केवल आंखों के धब्बे होते हैं जो प्रकाश का पता लगाते हैं? Ascaris, planaria, liver fluke, tapeworm. तो ऐसा कौन सा उपकरण है जो फ्लैटवार्म में बहुत सामान्य आंखें होती हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा दोस्तों प्लानेरिया होगा। क्या होगा? प्लानेरिया, यानी कि बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंजीन के एक अणु में कितने दोहरे आबंध होता है? यानी कि कितने दोहरे आबंध होते हैं बेंजीन के एक अणु में दोस्तों? तीन, दो, चार, एक। बेंजीन के एक अणु में दोहरे आबंध की बात करें तो दोस्तों तीन होता है। कितना होता है? तीन, यानी कि ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, copper zinc sulphate sorry zinc copper sulphate विलयन से कॉपर को अलग कर सकता है क्योंकि जिंक। देखिए दोस्तों, कह रहा क्वेश्चन है, जिंक जो है कॉपर सल्फेट के विलयन से कॉपर अलग किया जा सकता है, क्यों किया जा सकता है? क्योंकि कॉपर की तुलना में कम अभिक्रियाशील होता है जिंक, जिंक कॉपर की तुलना में अधिक ऑक्सीकृत होता है, कॉपर की तुलना में अधिक अभिक्रियाशील होता है, कॉपर की तुलना में कम ऑक्सीकृत होता है। देखिए दोस्तों, जो जिंक होता है वो कॉपर की तुलना में अधिक अभिक्रियाशील होता है, इसलिए कॉपर सल्फेट के विलयन से कॉपर को अलग किया जा सकता है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा C option. Okay, next question पर चलते हैं। अस्थि और कोशिकाएं एक हार्ड मैट्रिक्स में अंतःस्थापित होती हैं जो बना है। अस्थि और कोशिकाएं जो है दोस्तों, ये हमारी किससे बनी होती हैं? तो ये कैल्शियम और फास्फोरस से मिलकर बनी होती हैं। किससे मिलकर बनी होती हैं? कैल्शियम और फास्फोरस से। तो यानी कि राइट आंसर होगा हमारा डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब तत्वों को परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो बीच वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भारों का लगभग औसत होता है। इस नियम को जाना जाता है। इस नियम को किसने दिया था दोस्तों? मेंडलीव के नियम के रूप में, न्यूटन का नियम, न्यूलैंड का अष्टक नियम, डाइबोराइनर के त्रिक त्रिक का नियम। तो दोस्तों ये जो है ये डाइबोराइनर के त्रिक का नियम है, यानी कि डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिबल का प्रभाव निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? भार पर, आयतन पर, द्रव्यमान पर या क्षेत्रफल पर। देखिए दोस्तों प्रतिबल जो होता है इसका ये किस पर निर्भर करता है? तो ये क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। किस पे? क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब सोडियम सल्फेट विलयन जब सोडियम सल्फेट विलयन बेरियम क्लोराइड के विलयन के साथ मिलाया जाता है तो कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है, सल्फर डाइऑक्साइड बनता है, बेरियम क्लोराइड बनता है, बेरियम सल्फेट बनता है। तो क्या बनता है? तो बेरियम सल्फेट बनता है। देखिए दोस्तों जब सोडियम सल्फेट के विलयन को बेरियम क्लोराइड के विलयन के साथ जब अपक्रिया कराएंगे, यानी कि जब मिलाएंगे तो बेरियम सल्फेट बनेगा। यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्किट में श्रृंखला में प्रतिरोधक जुड़े होते हैं, सर्किट के माध्यम से धारा का मान है, यानी कि धारा का जो मान है, यानी कि सर्किट में श्रृंखला में जो प्रतिरोधक जुड़े होते हैं उसमें सर्किट के माध्यम से धारा का मान कैसा रहता है? एक ही रहता है कि बढ़ता है कि कम हो जाता है या आधा हो जाता है? तो दोस्तों उसका जो है धारा का मान जो है यानी कि बदलता नहीं है, यानी कि एक ही रहता है। ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉइंट पर हड्डी की सतह से किस कौन से मुलायम क्या मुलायम करती है? यानी कि जहाँ हमारे हड्डी में जॉइंट होता है, जैसे हमारा गिठुआ पे देख लीजिए, गांठी पे देख लीजिए, जो वहाँ जॉइंट रहता है वहाँ हड्डी को कौन सा ऐसा जो है पदार्थ होता है जो मुलायम करता है? कार्टिलेज, एरोओलर, टेंडन, बंधन। तो जो मुलायम वाला करता है दोस्तों वो उसे कार्टिलेज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कार्टिलेज, यानी कि ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन है कि कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट को भी इस रूप में जाना जाता है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट को भी इस रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों उसे क्या कहा जाता है? कैल्शियम सल्फेट को, हेमीहाइड्रेट को भी किसके रूप में जाना जाता है? तो उसे प्लास्टर ऑफ पेरिस के रूप में जाना जाता है, यानी कि यहाँ पे राइट आंसर होगा डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमेंट का मुख्य घटक है। देखिए दोस्तों सीमेंट का जो मुख्य घटक होता है वो होता है सिलिका या सिलिकॉन डाइऑक्साइड कहते हैं सीमेंट के मुख्य घटक को। तो यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है कि कुछ पौधों की जड़ें उपजी और पत्तियों की किस प्रक्रिया के माध्यम से नए पौधों में विकसित होती हैं? यानी कि कुछ पौधे की जो जड़ें होते हैं वो उपजी और पत्तियों की किस प्रक्रिया के माध्यम से नए पौधों में विकास कर देती हैं? विखंडन की प्रक्रिया के द्वारा की एकाधिक विखंडन की वनस्पति प्रचार या उत्थान। देखिए दोस्तों, एकाधिक विखंडन जब होता है तो उसमें नए पौधे विकसित हो जाते हैं, यानी कि यहाँ पे राइट आंसर होगा हमारा बी ऑप्शन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा ऊतक हमारे मुंह की आंतरिक स्तर को बनाता है? सेलिटेड कॉलमर एपिथेलियम, सरल स्क्वैमस एपिथेलियम, स्तरीकृत स्क्वैमस एपिथेलियम, कॉलर कॉलमर एपिथेलियम। देखिए दोस्तों, एक होता है स्तरीकृत स्क्वैमस एपिथेलियम नामक ऊतक होता है जो हमारे मुंह की आंतरिक स्तर को क्या करता है, बनाए रहता है। तो राइट आंसर होगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्योग में बड़ी संख्या में उपयोगी रसायनों को बनाने के लिए कच्चे माल के रूप में किस नमक का उपयोग किया जाता है? Sodium chloride, ammonium hydroxide, ammonium chloride, sodium nitrate. तो देखिए दोस्तों, जो सोडियम क्लोराइड होता है वो यानी कि बड़े से बड़े उद्योग में, यानी कि जो उद्योग में बड़ी से बड़ी संख्याएं होती हैं उनमें रसायन बनाने के लिए ये सोडियम क्लोराइड का यानी कि जो कच्चे माल होते हैं उसको नमक के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर होगा ए ऑप्शन। दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन है, थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा आवश्यक है? लोहा है, सोडियम है, आयोडीन है या कैल्शियम है? देखिए दोस्तों, ध्यान में रखिएगा कि आयोडीन जो होता है वो थायरॉक्सिन के संश्लेषण संश्लेषण के लिए बहुत ही ज़्यादा अति आवश्यक होता है। तो दोस्तों आज के लास्ट क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी ऑप्शन। सो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ दोस्तों, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन का आंसर खुद से किया है और आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। देखिए दोस्तों, हमें पच्चीस में पच्चीस क्वेश्चन सही करना है। यदि इसे करना है तो आप डेली कमेंट करके बताएंगे कि इसमें बिल्कुल शर्म की बात नहीं। अगर आप एग्जाम तक लेते हैं ना, ये डेली का डेली प्रैक्टिस सेट जो हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, अगर आप डेली जो है इसे दो बार रिवाइज करेंगे तो हम हमारी गारंटी है कि आप एग्जाम में पच्चीस में पच्चीस क्वेश्चन करके आएंगे। जय हिंद दोस्तों।